Opposition leader Rahul Gandhi कहते हैं कि आप लोग मैच फिक्सिंग करते हैं, आ, मोदी सरकार अगर ई डी, सी बी आई और ई वी एम नहीं हो तो चुनाव नहीं जीत सकती। इसको आप कैसे देखते हैं?
मैं ये कहता हूं कि ई डी सी बी आई के कारण हमारे ऊपर आरोप लगाया जा रहा है। क्या करप्शन को रूट आउट करने के लिए किसी गवर्नमेंट को अपनी तरफ से प्रयास नहीं करना चाहिए? दूसरी चीज़, कोर्ट में वह जाते हैं, अदालत में जाते हैं और कहते हैं कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है, हमारे साथ गलत हो रहा है, लेकिन कोर्ट के द्वारा उनको रिलीफ नहीं मिल रही है। आप स्वयं फैसला करिए कि कौन गलत है कौन सही है।
राजनाथ जी, मैं इसी सवाल को आगे लेकर जाता हूँ। ई डी और सी बी आई पर विशेष इंटेलिजेंस एजेंसीज का जो इस्तेमाल हो रहा है, ऑपोजिशन कह रही है, वो सिर्फ ऑपोजिशन लीडर्स को हैरेस करने के लिए हो रहा है। वो कहते हैं कि ज़्यादातर इसमें ऑपोजिशन लीडर्स को ही हैरेस किया जाता है, यहाँ तक कि दो मुख्यमंत्रियों को भी आपने जेल के सलाखों के पीछे भेज दिया है।
अपोजिशन का यह आरोप पूरी तरह से तथ्यों से परे है, पूरी तरह से निराधार है। एजेंसी अपना काम कर रही है, करप्शन को हम रूट आउट करना चाहते हैं, न रूट आउट हो तो कम से कम मिनिमाइज तो हम करना चाहते हैं, हमारा यही एफर्ट है। और उसके लिए एजेंसी यदि अपना काम कर रही हैं और लगता है विपक्ष को एजेंसीज गलत काम कर रही हैं, गलत तरीके से लोगों को फंसाया जा रहा है, तो उसको लेकर वह कोर्ट भी जा रहे हैं, तो कोर्ट से उनको जो रिलीफ मिलनी चाहिए वह क्यों नहीं रिलीफ मिल रही है? क्या आप ये कह देंगे कि कोर्ट के ऊपर हम लोगों ने अपना प्रभाव जमा रखा है? इस तरीके से बेबुनियाद निराधार आरोप लगाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। अपने गिरेबान में झांक कर विपक्ष देखे क्यों ऐसा हो रहा है।
ऑपोजिशन का मानना यह है, कहना यह है कि जो लीडर्स जो है पहले कांग्रेस में थे या कोई और पार्टी में थे, जब उनके जब वो बदल दल बदल कर BJP में आ गए, ऐसे लीडर्स के खिलाफ जो है केसेस ड्रॉप कर दिए। इनफैक्ट अभी एक न्यूज़पेपर ने एक बड़ी रिपोर्ट भी छापी थी, उन्होंने कहा पच्चीस लोगों ने जिन्होंने BJP को ज्वाइन किया उसमें से तेईस लोगों के या तो केस को ठंडे बस्ते में डाल दिया है और या दो लोगों के तो खिलाफ केस को ड्रॉप भी कर दिया। आप जानते हैं मैं किन लीडर्स की बात कर रहा हूँ
नहीं नहीं, देखिए, जब भी कोई इंक्वायरी चलती रहती है तो उसमें बहुत सारे ऐसे भी मामले होते हैं जिनमें कि उसमें जिसको क्या करने क्लोजर रिपोर्ट वह लगाने की आवश्यकता कभी पड़ती है, एजेंसीज को ही पड़ती है, ये जो उनके पास पूरे प्रमाण भी उपलब्ध नहीं हो पाते हैं, तो कुछ केसों में किया होगा।
जी। पर आप ये कह रहे हैं कि जो बड़े लीडर्स जो आपके साथ आए हैं, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो उनके अगेंस्ट केस खुले रहेंगे, ये चलते रहेंगे,
एजेंसीज को जो अपना काम करना है एजेंसीज करती रहेंगी।
वो इंडिपेंडेंट है,
एजेंसी बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, उनके ऊपर हम लोगों का कोई दबाव नहीं है, कोई दबाव नहीं है और ना हम दबाव डालेंगे।
सरकार का कोई दबाव नहीं जी। अब राहुल गांधी और ऑपोजिशन वाइट वॉशिंग की बात करते रहते हैं कि ये सब जब जब जैसे ही दल बदल के BJP के पास वापस जाते हैं तो केस ड्रॉप हो जाते हैं।
देखिए, राहुल गांधी को सच्चाई को भी समझना चाहिए, उनकी भी सरकारें पहले रही हैं इस आज़ाद भारत में। शायद ही ऐसी कोई सरकार रही हो जिस सरकार के ऊपर, कांग्रेस की सरकार के ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप न लगे हों, कांग्रेस अथवा यू पी ए, जिस पर भ्रष्टाचार के आरोप न लगे हों।
जी
सरकारें तो ऐसी भी रही हैं जिसमें कि मंत्रियों पर लगे भ्रष्टाचार के आरोपों के कारण लोगों मंत्रियों को जेल की हवा खानी पड़ी है।
जी।
लेकिन दस वर्षों का समय गुजर गया हमारी सरकार को काम करते हुए मोदी जी के नेतृत्व में।
यही विपक्ष एक भी आरोप हमारी सरकार के ऊपर नहीं लगा पाया।
जी।
तो उनकी सरकारों में हमारी सरकारों में सबसे बड़ा अंतर यह है।